जय हिंद दोस्तों। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा अनअकैडमी के बारे में, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जहां पर आप अनअकैडमी को ज्वाइन करके इसके प्लस फीचर्स का फ़ायदा उठा सकते हो, जिसमें कि आपको लाइव क्लासेस मिलेगी जो कि आपको इंडिया के टॉप एडुकेटर के माध्यम से दी जाएगी। और साथ ही यहाँ पर जो अन्य फीचर मेंशन है, ये सभी फीचर आपको अनअकैडमी प्लस के साथ मिल जाएंगे। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि Unacademy non stop CTET Mash-up Series यहाँ पर आपकी फ्री लाइव क्लासेस के रूप में स्टार्ट होने वाली है दो नवंबर से लेकर सात नवंबर तक। इसी के साथ यहाँ पर M C T T दो हज़ार इक्कीस complete batch course for C T T paper two, जिसकी जो बैच है वो आपकी दो नवंबर से स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप यहाँ पर एक सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको ऑल बैचेस मिल जाएगी। साथ ही यहाँ पर C T T paper first foundation batch course for दो हज़ार इक्कीस, इसकी बैच भी अवेलेबल है, ये भी आपकी यहाँ पर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है और एक सब्सक्रिप्शन लेने पर ये भी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा revision batch course on HTET, इसकी बैच आपकी चौबीस अक्टूबर से स्टार्ट हो चुकी है और इसमें भी आपको एक सब्सक्रिप्शन लेने पर ऑल बैचेस मिल जाएगी। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो यहाँ पर एक मंथ का प्लान लेने पर आपको बारह सौ रुपये पे करने होंगे, बट अगर आप बारह मंथ का प्लान लेते हो तो आपको छः हज़ार रुपये पे करने हैं, जिसमें कि आपको अट्ठावन परसेंट तक की छूट मिल जाएगी। तो इसको ज्वाइन करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं, आप उन लिंक का इस्तेमाल करके ज्वाइन कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली आप इनके ऐप को डाउनलोड करके भी ज्वाइन कर सकते हो। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे यानी कि SECR railway apprentice भर्ती दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस के बारे में, जो कि आपकी रायपुर डिवीजन के लिए निकाली है और जिसमें कि कैंडिडेट ऑल इंडिया से अप्लाई कर पाएंगे। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों यहां पर पहले आप थोड़ा शॉर्ट में जान लीजिए, फिर मैं आपको प्रत्येक जानकारी इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन से कंफर्म कराऊंगा। तो नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, जैसे कि मैंने आपको बताया साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे है, जिसको शॉर्ट फॉर्म के अंदर SECR बोलते हैं। जॉब नेम की बात करें तो ये भर्ती ट्रेड अप्रेंटिस के पद पर निकाली है, यानी कि अलग अलग ट्रेड में ये पद निकाले गए हैं। साथ ही इसके अंदर आपकी स्टेनोग्राफर हिंदी एंड इंग्लिश की वैकेंसी भी निकाली गई है। टोटल वैकेंसी आपकी चार सौ तेरह है और जॉब लोकेशन आपकी रायपुर डिवीजन छत्तीसगढ़ होने वाली है। Starting date to submit application form दो नवंबर दो हज़ार बीस है और फॉर्म भरने की अंतिम तिथि एक दिसंबर दो हज़ार बीस रखी गई है। और अब मैं आपको बता दूं कि मैंने ऑलरेडी फॉर्म फिलअप की वीडियो बना दी है, यानी कि आपको इस भर्ती का फॉर्म कैसे भरना है वो जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएगी स्टेप बाय स्टेप। अगर आप इस वीडियो को देख करके इस फॉर्म को भरोगे तो आपसे कोई भी मिस्टेक नहीं होगी और आप इस फॉर्म को मिस्टेक फ्री भर पाओगे। इस वीडियो का डायरेक्ट लिंक आपको इसी वीडियो के अंदर मिल जाएगा जो कि आप वॉच कर रहे हो। तो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड पाए जाते हो तो आप इसमें इस वीडियो को देख करके अप्लाई कर लीजिए। अब यहाँ पर मैं आपको अन्य जानकारी डायरेक्टली इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन से कंफर्म कराता हूँ। तो ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि secr railway की तरफ से जारी किया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हो आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स 2 नवंबर 2020 से लेकर 1 दिसंबर 2020 रात 12 बजे तक आप फॉर्म भर सकते हो, यहाँ पर दी गई है। फिर रायपुर मंडल के लिए यहाँ पर किस ट्रेड के लिए कितने पद है और किस कैटेगरी में है उसकी पूरी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हो। पूरी वैकेंसी जानकारी यहाँ पर आपके सामने है। फिर जो वैगन रिपेयर शॉप रायपुर है, इसमें दो अलग-अलग डिवीज़न के लिए वैकेंसी है। इसमें यहाँ पर आप देख सकते हो जिसमें किस ट्रेड के लिए कितने पद है वो यहाँ पर आपको अलग से टेबल के माध्यम से बताया है। फिर नीचे आते हैं और जानते हैं क्वालिफिकेशन के बारे में। तो इसमें अप्लाई करने के लिए आपसे 10वीं पास की योग्यता, साथ ही आपसे आईटीआई की योग्यता मांगी है और आपकी आईटीआई उसी ट्रेड में होनी चाहिए जिस ट्रेड में आप अप्लाई करना चाहते हो। एज लिमिट यहाँ पर आपकी 15 से 24 साल के बीच है, जो कि 1 जुलाई 2020 तक काउंट की जाएगी। इसके अलावा गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंग एससी एसटी कैंडिडेट को 5 साल की छूट और ओबीसी को 3 साल की छूट भी दी जाएगी। या आप, अ, डीओबी वाइज चेक करना चाहते हैं कि आप इसमें अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है या फिर नहीं है, तो आप यहाँ पर अपनी डीओबी, अ, चेक कर सकते हैं, जैसे कि अभ्यर्थी की जन्मतिथि निम्न दोनों तिथियों के मध्य होनी है। यानी कि अगर आप अनारक्षित यानी कि यूआर जिसको जनरल बोलते हैं उस कैटेगरी से हो तो आपका जन्म 1/7/1996 से लेकर 1/7/2005 के बीच में अगर हुआ है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। तो अन्य जो कैटेगरी है उनके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर अपनी डीओबी इस बीच में मैच कर लीजिए। अगर इस बीच में है तो आप अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है। फिर आती है चयन प्रक्रिया। तो इसमें जो आपका चयन किया जाएगा ये आपका मेरिट के द्वारा किया जाएगा। आपके यहाँ पर मार्क्स टेंथ के और आईटीआई के दोनों, अ, जोड़ करके उसके अकॉर्डिंग एक मेरिट लिस्ट आपकी तैयार की जाएगी और ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर डाल दी जाएगी। और अगर आप चाहते हैं कि जब इसकी लिस्ट आए मैं आपके लिए उसके बारे में वीडियो बनाऊं और आपको बताऊं, तो आप मुझे कमेंट करके बोल सकते हैं कि सर जब तक ये भर्ती कंप्लीट नहीं हो जाती तब तक आप इसके बारे में अपडेट देते रहे। यहाँ पर दोस्तों आपकी आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि के बारे में जानकारी दी है और आपको बोला है कि आपको कहीं पर फॉर्म भेजने की आवश्यकता नहीं है, सिंपली आप अप्लाई कर दीजिए। इसके अलावा आपको कुछ और करने की आवश्यकता नहीं है। सेम जानकारी आप इसी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में इंग्लिश के अंदर भी देख सकते हो। ऊपर आपने हिंदी के अंदर जानकारी चेक की और नीचे आप यहाँ पर इसमें इंग्लिश के अंदर सेम जानकारी कंफर्म कर सकते हो। सबसे बड़ी बात, इसमें अप्लाई करने के लिए किसी भी कैटेगरी कैंडिडेट को कोई भी फीस देने की आवश्यकता नहीं है। सभी कैटेगरी कैंडिडेट फ्री में आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आपकी SECR railway apprentice Raipur division भर्ती 2020-21 के बारे में पूरी जानकारी। I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ उस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanDev Host को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।